गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel AD smart classes में। आइए हम लोग ssc gd के पर्पज़ से और आर ओ आर ओ के पर्पज़ से आप लोगों के लिए लेके आए हुए हैं हिंदी हिंदी का बैच। तो हम लोगों की क्लासेस, कुछ क्लासेस यहाँ पे हो चुकी थी, शायद करीब तीन क्लासेस या दो क्लासेस हो चुकी हैं। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट पे हम लोग चलते हैं। देखिए ssc gd वाले बच्चे खास तौर से अभी ध्यान दें फ़िलहाल। ssc gd में है क्या कि हम लोग AD SMART CLASSES आप लोगों के लिए पूरा कोर्स, मतलब संपूर्ण कोर्स की अगर बात करें तो वो मात्र सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये में आप घर बैठे इसकी तैयारी कर सकते हैं। मतलब अपना आपको एक्सेस मिल जाएगा, पासवर्ड मिल जाएगा इसका, आप एक्सेस कर सकते हैं। इसका ऐप भी आ गया है, ऐप के थ्रू आप अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। गूगल प्ले से आप लोग ADSC करके आपका जो ऐप है आप वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके थ्रू आप लोग पढ़ सकते हैं। <clears throat> चलिए अब हम लोग देखते हैं इसके नेक्स्ट में, इसके पहले हम लोग पढ़ चुके हैं कहाँ तक, द्विवेदी युग तक, है ना। तो द्विवेदी युग के बाद आप लोग एक बार रिवाइज कर लेना, जिन लोगों ने नहीं देखा हो, जिन लोगों ने ना देखा हो क्लास, वो लोग, वो बच्चे क्लास को एक बार यूट्यूब पे जाके, यूट्यूब पे AD SMART CLASSES नाम से आप चैनल सर्च करिएगा, उस पर आपको प्रीवियस क्लासेस मिल जाएंगी। अभी लेटेस्ट की वहाँ पे पड़ी हुई हैं, इसके पहले पुलिस बैच पढ़ाया गया था, उसकी हिंदी पढ़ी हुई है, लेकिन इसके बाद अभी जो लेटेस्ट में दो वीडियो अपलोड हुए हैं उसके बाद हम लोग नेक्स्ट में चलते हैं। तो आप लोग एक बार रिवाइज उसको कर लीजिएगा। अगर जो बच्चे नए जुड़े हैं, नए वीडियो देख रहे हैं, तो वो उन दो वीडियो को ज़रूर देख लेना, ये आपके आर ओ आर ओ तक काम आएगा। ठीक, आगे चलते हैं हम लोग। तो देखो, हम लोगों का द्विवेदी युग हो गया था, है ना। द्विवेदी युग में हम लोगों ने क्या पढ़ लिया था कि जो प्रमुख कवि हैं द्विवेदी युग के, उसमें हम लोगों ने मैथिली शरण गुप्त का नाम पढ़ा, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का नाम पढ़ा, है ना। इसके बाद नाथूराम शर्मा शंकर, सियाराम शरण गुप्त, महावीर प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी का नाम तो रहेगा भाई, उन्हीं के नाम से युग का नाम हो रहा है, है ना। महावीर प्रसाद द्विवेदी हो गए, जैसे भारतेंदु युग में भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाम हो गया, है ना। तो ऐसे करके राम शुक्ल स्नेही, राम नरेश त्रिपाठी, बाल कृष्ण शर्मा नवीन, ये आपके जितने भी महत्वपूर्ण कवि थे, कवि तो बहुत सारे हुए, लेकिन जो मुख्य मुख्य कवि थे जो अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, आपसे मान लो दे दिया जाएगा कि अयोध्या सिंह, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, ये किस टाइम पीरियड के कवि थे, है ना। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा कि ये हमारे द्विवेदी युग के थे। तीन चार आपको युग दे देगा तो उसमें आप कंफ्यूज नहीं होना है। आगे चलते हैं हम लोग।
ये देखिए, अब आता है, पहले हम लोगों ने पूर्व भारतेंदु युग पढ़ा, भारतेंदु युग पढ़ा, इसके बाद हम लोगों ने द्विवेदी युग पढ़ा, द्विवेदी युग के बाद अब हम लोग आते हैं छायावाद युग पे, ठीक? छायावाद <clears throat> युग पे बेटा देखते हैं। छायावाद युग पे शायद हमने आप लोगों को कुछ बहुत बताया होगा। प्रसाद पंत निराला वर्मा, ये हैं छायावादी कर्मा, है ना? ऐसे कुछ करके बताया था, जिसमें आप ऐसे याद रखिए कि छायावाद युग आपका कब से स्टार्ट होता है? 1918 से 1936 तक माना जाता है, मतलब 18 इयर्स। 18 साल के बीच के गैप को हम लोगों ने क्या बोला? छायावाद युग बोला, ठीक? पूछा जा सकता है कि छायावाद युग का कार्यकाल या समय सीमा मानी जाती है तो 1918 से 1936 ईस्वी तक। इसके बाद तो छायावाद युग को हिंदी साहित्य में भक्ति काव्य के बाद स्थान दिया जाता है। इसके पहले भक्ति काव्य आए, उसके बाद स्थान दिया जाता है। छायावादी काव्य में प्रसाद जी ने यदि प्रकृति को मिलाया, निराला ने मुक्तक छंद दिया, पंत जी ने शब्दों को सरस बनाया, तो महादेवी वर्मा ने उसमें प्राण डाले। मतलब कहने का ये हुआ कि ये चार प्रमुख कवि ऐसे हैं जिन्होंने छायावाद युग को लीड किया, जिन्होंने छायावाद युग को पूरा एक तरीके से आ, उसमें अपना समर्पण दिया, ठीक। तो छायावाद युग का स्तंभ कहे जाते हैं ये चार कवि। कौन कौन से? प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, कामायनी वगैरह लिखी इन्होंने, पंत, सुमित्रा सुमित्रानंदन पंत, निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और वर्मा, महादेवी वर्मा। तो एक आप लोग ये चीज नोट कर लो जो अभी हम लिखने जा रहे हैं। ठीक, दो बार पढ़ोगे याद हो जाएगा। प्रसाद पंत निराला वर्मा, ये हैं छायावादी कर्मा। तो ये जो चार राइट, जो चार कवि हैं, इनका नाम प्रमुखता से लिया जाता है, ठीक। तो कवि आपको याद नहीं करने पड़ेंगे। इसके बाद ये बेटा पुरानी स्लाइड से है, आगे हम लोग चलते हैं। इसके बाद आता है प्रगतिवाद, छायावादोत्तर प्रगतिवाद युग, ठीक। छायावाद के बाद जो युग आया वो क्या कहलाया? प्रगतिवाद युग कहलाया। देखिए भाई साहब, हिंदी साहित्य में 1936 तक हमारा वो था कौन सा? छायावाद युग। 1918 से 1936 तक कौन सा था? छायावाद युग। 1936 से लेके 1942 तक।
देख रहे हो, अभी देश आज़ाद नहीं हुआ है ना, और कविताएँ और ये सब की रचनाएँ हो रही हैं। मतलब अब आ, मतलब आप लोग समझ सकते हो कि जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, ये सब हमारे स्वतंत्रता से पहले के कवि हैं, है ना। तब तो छायावाद में रखा गया इन लोगों को 1936 से 42 तक। अब उनको 1918 से 36 तक रखा गया। अब इनको देख लो तो 1936 से 42 तक में आपका आता है प्रगतिवाद। इसमें क्या है, इस अवधि को प्रगतिवाद के नाम से जाना जाता है। प्रगतिवाद के आदि प्रवर्तक कार्ल मार्क्स, राजनीति में जो मार्क्सवाद है, साहित्य में वही प्रगतिवाद है। मतलब ये हुआ कि जो कार्ल मार्क्स राजनीति में जो उनका स्थान है मार्क्सवाद के नाम से, ऐसे ही यहाँ पर प्रगतिवाद कहलाया। ठीक, प्रगतिवादी कवियों में सुमित्रा नंदन पंत, अब कुछ बच्चे कहेंगे कि सर ये तो उसमें भी थे, त्रिपाठी निराला, तो भाई ऐसा है ना कि 1918 से 36 तक भी उन्होंने रचनाएँ करी, और ऐसा तो है नहीं कि उन्होंने 36 के बाद रचनाएँ करना बंद कर दी हों। मान लो आप हुए, आपने कुछ रचनाएँ अपनी करी, तो 2024 में भी आपने लिखा, 25 में भी लिखा, हो सकता है आप उन्नीस दो हज़ार पचास में भी लिखो जाके, बावन में भी लिखो जाके, तो ऐसा तो नहीं है कि आप यहीं तक सीमित हो गए। तो ऐसे करके कुछ कवियों को इसमें भी शामिल किया गया। ठीक, सुमित्रा नंदन पंत हो गए, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हो गए, केदारनाथ अग्रवाल का नाम सुना होगा, नागार्जुन बहुत फेमस रहे, त्रिलोचन शास्त्री, यहाँ कॉमा लगा लेना, त्रिलोचन शास्त्री, रांगेय राघव, शिवमंगल सिंह सुमन, इनकी कविताएँ पढ़ी होंगी आप लोगों ने, शिवमंगल सिंह सुमन, डॉक्टर रामविलास शर्मा आदि हैं। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि रामविलास शर्मा हो गए, सुमित्रा नंदन पंत हो गए, त्रिपाठी निराला हो गए, <clears throat> सॉरी, तो इनमें इन लोगों का नाम किसमें रखा जाता है? प्रगतिवाद युग में। प्रगतिवाद का ये मतलब समझिए आप लोग कि प्रगतिवाद युग में कि कौन कौन से प्रमुख कवि हैं, इनका टाइम पीरियड क्या है, इतना इनफ है आप लोगों के लिए। समझ में आ गई ना बात? चलो आगे चलें। देखो बेटा, प्रयोगवाद शब्द का प्रचलन अज्ञेय अज्ञेय द्वारा संपादित तार सप्तक से माना जाता है। ठीक, चलिए अब आगे चलते हैं हम लोग। तो इनका प्रचलन जो प्रयोगवाद शब्द का प्रचलन है, प्रयोगवादी कविता कहलाई, प्रयोगवाद का टाइम पीरियड कहलाया, प्रयोगवाद बोला गया, ये किसके द्वारा बोला गया या किसके द्वारा प्रचलित था? अज्ञेय द्वारा। ठीक, संपादित तार सप्तक से माना जाता है। अज्ञेय ने तार सप्तक के कवियों को राहों का अन्वेषी, देखो ये इंपॉर्टेंट लाइन है, अज्ञेय ने जो तार सप्तक में सात कवि थे ना, तो उनको क्या बोला? राहों का अन्वेषी। क्या बोला है? राहों का अन्वेषी कहा है। प्रयोगवाद सबसे अधिक अस्तित्ववाद से प्रभावित है। समकालीन समीक्षा में अज्ञेय को अस्तित्ववादी घोषित किया गया है। तो उस समय की जो समीक्षा थी उसमें अज्ञेय को क्या बोला गया? अस्तित्ववादी। ऐसे क्वेश्चन ऐसे निकलते हैं कि अज्ञेय को क्या बोला गया? तो अस्तित्ववादी बोला गया। ठीक, किस टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं हम लोग? समकालीन समीक्षा की बात कर रहे हैं, मतलब 1936 से 42 की बात कर रहे हैं। तो उस समय के टाइम पीरियड में उस समय अज्ञेय को क्या बोला गया? अस्तित्ववादी बोला गया। प्रयोगवाद शब्द का प्रचलन उनके द्वारा किया गया। वही देखो सीधा सा लिखा है, प्रयोगवाद शब्द का प्रचलन अज्ञेय द्वारा संपादित तार सप्तक से माना जाता है। आगे देखो, नई कविता के मुख्य तत्व, नई कविता के प्रमुख तत्व अनुभूति की सच्चाई और बुद्धिमूलक यथार्थवादी दृष्टि है। नई कविता पत्रिका का प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ चौवन में इलाहाबाद से हुआ। देखो एक नई कविता पत्रिका भी आई। पहले देखो क्या होता था, यहाँ पर बात समझने की ये है कि पहले कविताएं जैसे बहुत प्राचीन समय में रासो ग्रंथ रचे गए, फिर धीरे धीरे और ग्रंथ आए, है ना, कविताएं और आई। लेकिन जब हमारी नई कविता आई या हमारी जो प्रगतिवादी वाली कविता आ गई, तो इनमें क्या था कि एक कविता की शैली अलग थी, कविता को प्रस्तुत करने का तरीका अलग था। जैसे निराला ने लिखा वह तोड़ती पत्थर, है ना, तो अब ऐसे करके ये कोई जरूरी नहीं था, जैसे जयशंकर प्रसाद ने कामायनी वगैरह लिखे, तो उनमें और नई प्रयोगवादी कविताओं में थोड़ा डिफरेंस था। भावों का डिफरेंस नहीं कहेंगे, लेकिन शब्दों का डिफरेंस था। तो इस वजह से उनको कैटेगराइज कर दिया गया और उनको किसमें रख दिया गया? प्रयोगवादी कविता में। 1936 के बाद से जो हमारी कविताओं का प्रकाशन हुआ, तो नई पत्रिका का प्रकाशन किया गया। नई कविता पत्रिका, नई कविता नामक से पत्रिका आई, उसका प्रकाशन हुआ। कब हुआ बेटा? उन्नीस सौ चौवन में। कब हुआ? उन्नीस सौ चौवन में। और कहाँ पे हुआ? इलाहाबाद से हुआ। ठीक, इसके संपादक कौन थे? तो डॉक्टर जगदीश गुप्त इसके संपादक थे।
देखो, थोड़ा डिटेल में इसलिए बता रहे हैं, अभी हो सकता है आप लोगों को ऐसा लगे कि ये यार नई नई चीज़ें हैं, लेकिन इतिहास आप जो हिंदी साहित्य का इतिहास एक बार पढ़ लोगे तो इन फ्यूचर किसी भी तैयारी के लिए ये आपके काम आएँगे। क्वेश्चन कुछ ऐसे हैं जो आप कर सकते हो, जो आप पढ़े हो वो कर सकते हो। कुछ बच्चे जो केवल व्याकरण पे ध्यान दे रहे हैं वो साहित्य पे उतना इतिहास पे ध्यान नहीं देंगे। कभी कभी प्रश्नों में साहित्य या इतिहास ज़्यादा पूछ लेता है। तो <clears throat> यहाँ पर ये देखिए कि इलाहाबाद से इसका संपादन हुआ बेटा किसका? नई कविता का। और नई कविता क्या थी? पत्रिका थी, ठीक। तो नई कविता नामक पत्रिका का संपादन हुआ। कब हुआ? उन्नीस सौ चौवन में हुआ। कहाँ से हुआ? इलाहाबाद से हुआ। इसके संपादक कौन थे? तो डॉक्टर जगदीश गुप्त इसके संपादक थे। हिंदी हमारे देश की समृद्ध भाषा है। इसमें साहित्य की सभी विधाओं, नाटक, कहानी, उपन्यास, निबंध, आत्मकथा, जीवनी, रिपोर्ताज, यात्रा साहित्य। देखो यात्रा साहित्य में आपने देखा होगा राहुल सांकृत्यायन, है ना, बहुत अच्छे अच्छे उन्होंने अपनी यात्रा लिखी, लिखी कि नहीं लिखी? तो मेरी यूरोप यात्रा शायद आप लोगों ने नाम सुना हो, है ना? कौन सा? नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं है। तो ये करके इन्होंने चीजें लिखे, पत्र साहित्य लिखे। तो मतलब कहने का ये हुआ कि जितने भी विधाएँ हैं, जितनी भी विधाएँ हैं वो सब हमारे, वो तो नहीं पूछ रहे हो, आवारा मसीहा, हाँ ये है, ये दूसरे, ये मोहन राकेश की है, ये इनकी नहीं है। तो हुआ क्या, <clears throat> कहने का मतलब ये समझिए कि जितनी भी विधाएँ थीं, साहित्य जो हमारी हिंदी भाषा है उसमें हमारी जितनी भी विधाएँ हैं उन सभी विधाओं में इनकी रचना हुई। नाटक भी लिखे गए, आपने भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाटक देखे होंगे, है ना, अंधेर नगरी। और इसके बाद कहानियां भी लिखी गई मुंशी प्रेमचंद द्वारा, देखो बूढ़ी काकी और पंच परमेश्वर, है ना, और एक उसमें ईदगाह, है ना, ईदगाह एक चैप्टर था, कहानी थी, उसमें वो चिमटा लेके आता है अपनी दादी के लिए। तो ऐसे करके बहुत सारी कहानियाँ, आप कहानियाँ देखो, बहुत राइटर्स रहे, एक राइटर नहीं बहुत राइटर्स। तो यहाँ कहने का मतलब है कि हिंदी इस वजह से समृद्ध हुई जब हर विधा में इनकी रचनाएं की गई। नाटक भी लिखे गए, रिपोर्ताज भी लिखे गए। रिपोर्ताज का मतलब हो गया इंग्लिश में समझो रिपोर्ट, जैसे रिपोर्ट लिखी जाती है कुछ चीज़ों की, वो रिपोर्ट्स हो गई। और इसके बाद यात्रा साहित्य लिखे गए, पत्र साहित्य भी लिखे गए, जैसे पुत्री का पत्र पिता के नाम, इंदिरा गांधी के पत्र कई गए पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए, तो वो सब किसमें आ जाता है? पत्र साहित्य में आता है।
तो ये सारी चीज़ें हो गई। तो यहाँ पर उपन्यास तो देखो बेटा आप लोगों ने कई सुने होंगे, है ना? जैसे गोदान है, गबन है, करबला, निर्मला, सेवा सदन, रंगभूमि, कर्मभूमि, ये सब किसके हैं उपन्यास? मुंशी प्रेमचंद के। तो इन लोगों ने अपना इतना अहम योगदान दिया जो कि बहुत काबिल तारीफ़ है। आगे चलें हम लोग। <clears throat> देखिए, अब बेटा यहाँ पर समझो कि हिंदी के विकास से संबंधित संस्थाएँ, कुछ जो संस्थाएँ रहीं जो हिंदी के विकास के लिए उन्होंने काम किया। भाई हुआ क्या था कि जब हम 1800 या 1900 की बात करें तो उस समय हिंदी इतना प्रचलन में तो नहीं थी ना। उसके विकास के लिए कुछ संस्थाओं ने काम किया होगा, कुछ व्यक्तियों ने काम किया होगा, है ना? तो जो कवि थे, लेखक थे, उन्होंने उसके विकास के लिए काम किया। जैसे हमने आपको महावीर प्रसाद द्विवेदी का नाम बताया था। द्विवेदी युग में वो क्या करते थे, जब कविताएँ या कहानियाँ कोई लिख के लाता था उसको वो खुद करेक्ट करते थे। संपादक की भी भूमिका उन्होंने निभाई है। तो ऐसे करके यहाँ पर हिंदी के विकास से संबंधित कुछ संस्थाएँ हैं और उन संस्थाओं का हम लोग नाम देखेंगे तथा उनका स्थापना वर्ष देखेंगे, क्योंकि ये ज़्यादातर पूछ लिया जाता है। जैसे आपका Fort William College, Fort William College सबसे पहले स्थापना हुई थी ना इसकी, फोर्ट विलियम कॉलेज की, जब यहाँ पर हमने एक बताया था कोई ब्रिटिशर्स थे जो आए थे, है ना, उन्होंने क्या किया था कि हिंदी वर्जन को जो हमारे थे उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके या उसको ट्रांसलेशन पद्धति अपनाई, जिससे वो क्या करते थे कि कम से कम अपने जो उनके अधिकारी लोग होते थे उनको वो चीज़ ट्रांसफ़र करते थे, जिससे वो आम बोलचाल की भाषा समझ सके, ये चीज़ करते थे। तो देखो फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में, पश्चिम बंगाल में इस टाइम। और बेटा स्थापना कब हुई इसकी, बहुत पूछा जाता है, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई? तो फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना आपकी 1800 में हुई, कलकत्ता वेस्ट बंगाल में। इसके बाद देखो हिंदी उद्धारणी प्रतिनिधि मध्य सभा, ये प्रयाग में हुई, प्रयागराज आप बोल सकते हो, उत्तर प्रदेश, अठारह में। अठारह में कौन सी हुई, सीरियल वाइज लिखी है। हिंदी उद्धारणी प्रतिनिधि मध्य सभा, हिंदी उद्धारणी का मतलब हिंदी का उद्धार करने वाली, ठीक। प्रतिनिधि मध्य सभा हुई, प्रयागराज में आयोजित हुई, और आपका फोर्ट विलियम कॉलेज 1800 में, ये अठारह में इसकी स्थापना हुई, ठीक। इसके बाद नागरी प्रचारणी सभा, ये देखो काशी में हुई, काशी मतलब बनारस। तो बनारस में हुई बेटा, ये कब हुई? अठारह सौ तिरानवे में। कब हुई? अठारह सौ तिरानवे में। ठीक? इसके बाद हम लोग चलते हैं हिंदी साहित्य सम्मेलन, ये भी हुआ आपका प्रयागराज में। हिंदी साहित्य सम्मेलन ये भी पूछा जाता है। काशी नागरी प्रचारणी सभा, ऐसे भी इसका नाम होता है, काशी नागरी प्रचारणी सभा। तो काशी नागरी प्रचारणी सभा का जो आपका टाइम पीरियड है वो अठारह सौ तिरानवे है। इसके बाद हिंदी साहित्य सम्मेलन, हिंदी साहित्य सम्मेलन आपका हुआ 1910 में, ठीक। अब ये देखो संस्थाएँ हैं, संस्थाओं की तो कोई ट्रिक होगी नहीं कि भाई संस्थाएँ, अब जो संस्था है उसका तो वही नाम होगा और इसके बाद वो जिस ईयर पे इस्टेब्लिश हुई उसका वही ईयर रहेगा। देखो दक्षिण भारत हिंदी प्रचार संस्था, दक्षिण भारत की जो हिंदी प्रचार संस्था थी वो मद्रास में हुई। मद्रास बोले तो कहाँ पे? चेन्नई, 1915 में, ठीक। तो भाई कहने का मतलब ये है कि हिंदी सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ का पार्ट ना होके सदर्न पार्ट में भी इसके लिए कार्य हुए। उसके लिए ये संस्था देखो बनी दक्षिण भारत हिंदी प्रचार संस्था। तो वो दक्षिण भारत के उनको देखती थी और मद्रास में स्टेब्लिश हुई चेन्नई 1915 में। ईयर पूछा जा सकता है, ज्यादातर इंपॉर्टेंट कौन सा है तो ये देख लो, काशी नागरी प्रचारणी सभा अठारह सौ तिरानवे, फोर्ट विलियम कॉलेज 1800, इसके बाद आपका ये आ जाता है हिंदी साहित्य सम्मेलन, हिंदी साहित्य सम्मेलन 1910। आगे चलें, अखिल भारतीय संगीत परिषद, अखिल भारतीय संगीत परिषद बंबई में हुआ, महाराष्ट्र। और इसके बाद टाइम पीरियड क्या था? 1919। अब गुजरात विद्यापीठ तो अहमदाबाद में, अहमदाबाद है तो गुजरात में, तो गुजरात विद्यापीठ गुजरात के अहमदाबाद में स्टेब्लिशमेंट हुई है इसका और 1920 में। अच्छा देखो हिंदी विद्यापीठ देवघर, देवघर कहाँ है? देवघर झारखंड में है। तो यहां पर उन्नीस सौ उनतीस में इसकी स्थापना हुई, ठीक। देखो नागरी लिपि सुधार समिति किसकी अध्यक्षता में हुई? गांधी जी की अध्यक्षता में, ठीक। किसकी अध्यक्षता में हुआ? गांधी जी की अध्यक्षता में हुई, ठीक। कब हुई? तो 1935 में। कहाँ हुआ? तो इंदौर में। इंदौर बेटा कहाँ पे है? तो एमपी में ही तो है, मध्य प्रदेश में। तो यहाँ पर देख लेते हैं नागरी लिपि सुधार समिति, जो हमारी देवनागरी है लिपि, उसकी सुधार समिति कहाँ पे हुई? इंदौर में। कब हुई? तो बेटा 1935 में। और उस समय उसकी अध्यक्षता किसने की? तो गांधी जी ने उसकी अध्यक्षता की। आगे चलें, प्रगतिशील लेखक संघ लखनऊ, देखो हमारा लखनऊ भी पीछे नहीं रहा। प्रगतिशील लख लेखक संघ, तो प्रगतिशील लेखक संघ का एक संस्था बनी, कहाँ पे उसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ? तो लखनऊ में, और 1936 में। राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा, वर्धा देखो महाराष्ट्र में है ना, तो राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा ये 1936 में। तो 1936 में देखो दो, एक तो लखनऊ में भी एक हुई प्रगतिशील लेखक संघ और दूसरी राष्ट्रभाषा प्रचार समिति। आगे चलते हैं हम लोग। इस प्रकार देखो ये आपके असम राष्ट्रभाषा प्रचार समिति है। असम राष्ट्रभाषा प्रचार समिति गुवाहाटी, ये असम में 1938 में, 1938 में, ठीक। बंबई हिंदी विद्यापीठ, बंबई हिंदी विद्यापीठ इसका हुआ मुंबई में, महाराष्ट्र 1938 में। Indian Peoples, Indian Peoples Theatre Association Bombay 1942 में। कुछ खास खास हैं जो हम आपको बता देंगे। राष्ट्रभाषा परिषद, राष्ट्रभाषा परिषद पुणे, पुणे कहाँ पे है? महाराष्ट्र में, 1945 में, ठीक। देखो देवनागरी लिपि सुधार समिति यूपी में हुई 1947 में। बिहार राष्ट्रभाषा परिषद, देखो हर उसका अलग अलग राष्ट्रभाषा परिषद बनने लगा। बिहार राष्ट्रभाषा परिषद पटना में हुआ, बिहार उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक। यहां तक कोई दिक्कत? अब ये संस्थाएं इसलिए एक जगह आपको दे दी गई कि आप लोग इससे नोट कर सको, इनको रिवाइज कर सको। ये देखो ज्यादातर पूछा जाता है हिंदी साहित्य अकादमी, हिंदी साहित्य अकादमी आज भी है ना, हिंदी साहित्य यहीं से तो भाई साहब मिलते हैं आप पुरस्कार, है ना, पद्मश्री, पद्म विभूषण हिंदी साहित्य अकादमी द्वारा। तो ये देखो तब से, तब कब इनका एस्टेब्लिशमेंट हुआ? उन्नीस सौ तिरपन में। अब यही आप जीके जीएस में पढ़ लेते हो, हिंदी साहित्य अकादमी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ तिरपन में। इसके बाद कहाँ पे हुई? तो देखो न्यू दिल्ली।
इसके बाद संगीत नाटक अकादमी, नई दिल्ली, यहाँ ये भी उन्नीस सौ तिरपन में। नेशनल बुक ट्रस्ट तो नेशनल बुक ट्रस्ट हमारा ये जो संस्था थी, ये भी नई दिल्ली में ही स्थापना हुई उन्नीस सौ सत्तावन में। ठीक, नेशनल बुक ट्रस्ट कब? उन्नीस सौ सत्तावन में। कहाँ पे? नई दिल्ली में। संगीत नाटक अकादमी, ये भी हमारी नई दिल्ली में। कब? उन्नीस सौ तिरपन में। हिंदी साहित्य अकादमी कब? उन्नीस सौ तिरपन में। कहाँ पे? नई दिल्ली में। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय, ये भी नई दिल्ली में। नागरी लिपि परिषद, ये देखो नागरी लिपि परिषद एक तो आपका यूपी में हुआ था, ये नई दिल्ली में हुआ। कब? 1975 में। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा, तो इनके नाम से ये संस्था खोली गई। किस नाम से? अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय, इंटरनेशनल लेवल पे, ठीक। तो अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय की स्थापना हुई उन्नीस सौ सत्तानवे में। देखो अब हिंदी हमारी बोली जाती है कि राजभाषा है, है ना? राजभाषा हिंदी भी और अंग्रेजी भी तो है राजभाषा, नहीं है अंग्रेजी, तो हिंदी को भी राजभाषा के रूप में सम्मानित किया गया। तो राजभाषा हिंदी है, इसमें देख लेते हैं हिंदी का रोल क्या है या राजभाषा किसे कहते हैं, राजभाषा क्या है, इसके बारे में देख लेते हैं। देखो जिस भाषा में, जिस भाषा में शासन का, शासन मतलब गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट मतलब सरकार, तो जिस भाषा में सरकार का कामकाज होता है या सरकार का कामकाज संपादित होता है उसे हम क्या बोलते हैं? राजभाषा कहते हैं। उसे क्या बोलते हैं? राजभाषा कहते हैं। अब देखो जब अशोक का टाइम था तो अशोक के समय में राजभाषा कौन सी थी? पाली। पहले देखो संस्कृत, और संस्कृत से बेटा क्या आई, है ना, पाली भाषा आई। तो जो पाली भाषा थी वो क्या थी, इनका राजभाषा किसकी थी? अशोक के समय की राजभाषा थी। और इस समय आधुनिक समय में राजभाषा कौन सी है? हिंदी है। आधुनिक समय में हिंदी राजभाषा है। राजस्थान में ग्यारहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य पुरावलेखों से पता चलता है कि उस समय हिंदी मिश्रित संस्कृत राजभाषा थी। तो जो ग्यारहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य, मतलब मतलब कहने का दस सौ कुछ ईयर हुआ और चौदह सौ कुछ, है ना? तो इतने तक में क्या हुआ करता था, क्या बता रहे हैं कि आपकी जो हिंदी मिश्रित संस्कृत है, वो राजभाषा हुआ करती थी। प्योर हिंदी नहीं थी राजभाषा, जो संस्कृत मिक्स्ड हिंदी थी, वो राजभाषा हुआ करती थी। मोहम्मद गोरी से लेकर अकबर तक हिंदी राजभाषा थी। अब देखो, मोहम्मद गोरी के शासनकाल के बाद से लेके जो, देखो, मोहम्मद गोरी ने क्या किया? मोहम्मद गोरी जब यहाँ आया तो वो कुतुबुद्दीन ऐबक को राजगद्दी पे बिठा के चला गया। भाई गुलाम वंश में जब ऐबक को लाया तो गोरी ही तो लाया। भाई गोरी का गुलाम था वो, सेनापति गुलाम था, उसने उनको बिठा दिया। बोले भैया अब हम तो जाते हैं, हम तो ऐस कर लिए, है ना। गजनवी इसके पहले आए थे, वो बहुत ही हाई फाई थे, उनके बारे में कहना ही क्या है। गोरी आए, इन्होंने थोड़ा देखा, शासन व्यवस्था देखी, इसके बाद ये ऐबक को बिठा के चले गए। गुलाम वंश आया, तुगलक वंश आया, है ना, तो सैयद वंश आया, लोधी वंश आया, खिलजी वंश बीच में आया। तो गुलाम वंश के बाद खिलजी वंश आया था, फिर तुगलक वंश आया था, फिर सैयद वंश आया था, फिर लोधी वंश आया था। तो ऐसे करके उसके बाद से फिर मुगल एम्पायर स्टार्ट हुआ, बाबर आए, हुमायूं आए, अकबर आए। तो इतने टाइम पीरियड तक राजभाषा कौन सी चल रही थी? हिंदी राजभाषा थी। राजभाषा दूसरी भी हो सकती है, राजभाषा कई हो सकती हैं, जरूरी नहीं है कि केवल एक ही थी, लेकिन हिंदी को भी राजभाषा का सम्मान यह दर्जा प्राप्त था। अकबर के शासनकाल में मंत्री टोडरमल के आदेश से फारसी भी राजभाषा घोषित की गई। तो अब जो अकबर के शासनकाल में अकबर के वहां तक रहा, इसके बाद उन्हीं के शासनकाल में जो टोडरमल थे उनके आदेश से क्या हुआ, फारसी को भी राजभाषा घोषित कर दिया गया। ठीक, तो फारसी हमारी क्या हो गई, इनकी राजभाषा हो गई। तो अकबर के शासनकाल में दो राजभाषाएं रह गई, है ना। एक तो आपकी पहले हिंदी थी, टोडरमल ने कर दिया, थोड़ा आदेश दे दिया कि भाई फारसी को कर दिया जाए, तो फारसी राजभाषा कर दी गई। देखो इसके बाद मुगल एम्पायर के बाद जब ब्रिटिश एम्पायर आया तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1833 ईस्वी तक फारसी को राजभाषा बनाए रखा। भाई टोडरमल के आदेश से हिंदी की जगह क्या फारसी हो गई, तो 1833 ईस्वी तक इन्होंने क्या किया, फारसी को राजभाषा बनाए रखा। अब ये हैं तो ये तो इंग्लिश को लाएँगे ना, फारसी की जगह ये तो इंग्लिश लाएँगे। तो इन्होंने क्या किया 1833 तक तो इन्होंने फारसी को राजभाषा बनाए रखा। इसके बाद ब्रिटिश शासन में लॉर्ड मैकाले, अब देखो लॉर्ड मैकाले का बहुत ज़्यादा रोल था। हिंदी के प्रचार प्रसार में, हिंदी भाषा को आगे करने में या हमारी शिक्षा पद्धति में अंग्रेज़ी को लाने का सबसे ज़्यादा अगर बड़ा श्रेय जाता है तो किसको? लॉर्ड मैकाले को। तो लॉर्ड मैकाले के प्रयास से अंग्रेज़ी राजभाषा के पद पर सुशोभित हुई। अब कौन हो गया? राजभाषा अंग्रेज़ी। सबसे पहले देखो कौन सी थी? हिंदी। इसके बाद कौन सी आई? इसके बाद अब बताओ, अगर कोई कहे कि गोरी के बाद तुगलक वंश आया, है ना, इसके बाद गुलाम वंश आया खिलजी वंश आया, तुगलक वंश आया, सैयद वंश आया, लोधी वंश आया, कोई कह दे कि यार ये लोग फारसी को, अरेबिक को, इसको महत्वपूर्ण देते होंगे देते होंगे, लेकिन राजभाषा कौन थी? राजभाषा हिंदी को ही रखा अकबर के टाइम पीरियड तक। अकबर के टाइम पीरियड पे थोड़ा लास्ट में हुआ क्या कि टोडरमल के प्रयास से या उनके आदेश से क्या हो गई, फारसी हो गई। 1833 तक फिर फारसी को राजभाषा। कहने का मतलब ये है कि हम ये आम बोलचाल की भाषा नहीं बता रहे हैं, ये राजभाषा है। मतलब जब शासन का कार्य का, शासन का कुछ काम चलता होगा, वो किस भाषा में चलता होगा, तो वो आपका जब इन लोगों का टाइम पीरियड था तो हिंदी में चलता था। मतलब जो शासन के पता चला पत्र आ रहे हैं, कोई आदेश आ रहे हैं, वो सब किसमें दिए जाते थे, हिंदी में। इसके बाद अकबर के बाद से जो ये आई, टोडरमल ने जब आदेश दिया तो 1833 तक फारसी में। तभी तुम लोगों ने देखो हिस्ट्री में बेटा देखा होगा, जो पुराने कहीं लेटर्स देखना, मतलब हिस्ट्री की बुक्स वगैरह में या कुछ, तो उसमें सब फारसी लैंग्वेज से चीज़ें लिखी रहती हैं, है ना। जो पुराने पुराने होंगे, अगर अंग्रेजों ने भी उसको लागू किया या कुछ है तो वो फारसी में रहते थे। तो क्योंकि वो राजभाषा थी, अगर शासन स्तर पर कोई कार्य होता था, आम आदमी कुछ भी बोले चाले, लेकिन जो शासन का कार्य होगा वो किस भाषा में होगा, फारसी में। इसके बाद 1833 के बाद, 1833 तक तो फारसी चली, उसके बाद लॉर्ड मैकाले के प्रयास से अंग्रेजी राजभाषा में। अब शासन का कोई कार्य होगा तो इंग्लिश से होगा। अब तुम्हें इंग्लिश आती है तो पढ़ो, नहीं तो उसके लिए पढ़ो, या तो किसी से पूछो, ये चीज है। राष्ट्रीय चेतना के विकास के साथ ही हिंदी को राजभाषा और राष्ट्रभाषा बनाने की जोरदार मांग उठी। जब राष्ट्रीय चेतना ये हुआ कि भाई हिंदी है, हम वतन है, हिंदुस्तान हमारा है ना, तो बोले हिंदी हिंदी, आप बोले हिंदी को आगे करना चाहिए, हिंदी आगे करो। इस, इसी चेतना के साथ इसको फिर से इंग्लिश के बाद कन्वर्ट किया गया कि भाई इसको राजभाषा भी बनाया जाए और ये हमारे हिंदुस्तान की एक राष्ट्रभाषा भी बने। लेकिन अभी केवल राजभाषा के पद पर सुशोभित है, राष्ट्रभाषा नहीं बनाई जा सकी। ठीक, पंडित मदन मोहन मालवीय के सतत प्रयत्नों से 1901 में संयुक्त प्रांत की जो कचहरी थी, कचहरी की भाषा के रूप में हिंदी को उर्दू के समान अधिकार मिला। भाई फारसी का जैसे संस्कृत का तोड़ है हिंदी, वैसे ही फारसी का क्या है, उर्दू है। तो पुराने तुम लोगों ने हिस्ट्री में देखे होंगे जब भगत सिंह या अरे कुछ नहीं, अभी भी देख लो, कोर्ट कचहरी की जो लैंग्वेज है, मुवक्किल को, है ना, बहुत सारे वर्ड उर्दू के ही लिखे जाते हैं। आपने देखा मिन जानिब, जब हलफनामा वगैरह बनवाओ तो उसमें मिन जानिब फलाने ढिकाने ऐसे करके लिखा जाता है। कभी हलफनामा अच्छा पढ़ना, ठीक, या ऑनलाइन कहीं देखना, तो आज भी उर्दू मिक्स जो है वो लैंग्वेज यूज होती है। तो हुआ क्या कि अब समझ लो 1901 कहाँ आ गए हम लोग, 1901, 1901 में आ गए। यहाँ पर क्या था कि पंडित मदन मोहन मालवीय के प्रयास से जो संयुक्त प्रांत की कचहरी थी उसमें भाषा के रूप में हिंदी को उर्दू के समान अधिकार मिला। नहीं तो हिंदी को उतना अधिकार नहीं था उर्दू के जैसा, क्योंकि फारसी राजभाषा उनकी पहले से चली आ रही थी और इंग्लिश, तो उसके बाद उर्दू उनकी चल रही थी लैंग्वेज, उर्दू और इंग्लिश इसी में पत, समाचार पत्र भी छपते थे। जो पुराने अखबार कभी देखना हिस्ट्री के उसमें जाके वेबसाइट पे, तो उसमें हमारा क्या है, जितने भी पुराने न्यूज़पेपर थे उर्दू में छपे होते थे। पुरानी मूवी देखी होंगी, उनमें जैसे भगत सिंह वाली मूवी देखो तो उर्दू का ही तो न्यूज़पेपर रहता था, उर्दू चीज़ें इंग्लिश से, ये चीज़ होती थी। तो बेटा आज जो हम हिंदी के लिए संघर्ष कर रहे हैं, संघर्ष तो आज भी कर रहे हैं हिंदी के लिए, है ना। अभी हम कोई एक <laughs> वीडियो देख रहे थे पटना हाई कोर्ट का, तो वहाँ पर जो लॉयर, जो वकील था और जो जज थे, तो जज को इंग्लिश आती थी, हिंदी नहीं आती थी, देखा होगा शायद आप लोगों ने। और जो वकील था उसको हिंदी आती थी, वो इंग्लिश नहीं जानता था। तो उन्होंने कहा कि आप ये क्या नॉनसेंस कर रहे हैं, मतलब आप इसको क्यों पढ़े जा रहे हैं, वकील से कहा। तो वकील उनसे बोला कि सर यही तो दिक्कत है, आपको हिंदी नहीं आती और हमें इंग्लिश नहीं आती। तो अब ये समझो आज भी आ, क्या होता है, जैसे हमने कोई अपराध कर दिया सपोज करिए, तो हमारा केस, हम हिंदी भाषी क्षेत्र के हैं, हमें हिंदी आती है, बात तो ये होती है कि सामने वाला जो जज है, जो न्याय करता है, जो न्याय देगा तो उसको हम अपना पक्ष रख सकेंगे ना कि सर ये ये बात हुई, ऐसी ऐसी हमारी स्थिति थी, ऐसी सिचुएशन थी और हम ऐसे ऐसे गए, हमने ये ये काम कर दिया या हमारे साथ ये ये कांड हो गया। तो अच्छा चलो ठीक है, हम ना भी बताएँ तो हम अपने वकील को बताएँगे, वकील अपनी दलीलें रखेगा। होता क्या है कि ऊपर ऊपर दोनों इंग्लिश टू इंग्लिश अपना लड़ लेते हैं, बात कर लेते हैं, बात रख दिए, फैसला केवल तुम्हें सुना दिया जाता है। कहने का मतलब जो बेचारा जो वहाँ पे जिसका केस है वो केवल सुनता है, आज भी उतना अधिकार नहीं मिल पा रहा है। बताओ, आप कोई काम कर दो, आप वकील के पास जाओ, वकील बहुत हाई फाइव में जाओगे, वकील अपना इंग्लिश टू इंग्लिश उनसे कन्वर्सेशन हो गया, फैसला आ गया कि चलो भैया तुम्हें पचास हजार देने पड़ेंगे। अरे भैया क्यों देने पड़ेंगे, हमारी कम से कम बात तो रखी जाए, तुम इंग्लिश में क्या बोल आए हो, तुम अपनी बात रख पाए हो ना रख पाए हो। तो कहने का मतलब आज भी संघर्षरत हैं। तो हिंदी के लिए तो भाई आज भी व्यक्ति संघर्ष कर रहा है। और अच्छा बात ये भी है कि इंटरनेशनल लैंग्वेज के तौर पे हम लोगों की हिंदी काम नहीं कर पाई, या हम लोगों ने उसको नहीं उतना प्रसार कर पाए, नहीं प्रचारित कर पाए, है ना। इसके बाद इंग्लिश तो हमारी इंटरनेशनल लैंग्वेज है, तो इस वजह से हो सकता है कि इस वजह से हमें उसको फॉलो करना पड़ता हो। अब जो भी रीज़न हो, अगर आप लोग भी एग्ज़ाम टाइम देखते होगे, अब तो क्या करते हैं यार, सबसे बड़ी गलती, बहुत बुरा लगता है जब पेपर को गूगल ट्रांसलेट करवा देते हैं, हिंदी और इंग्लिश वर्जन में इंग्लिश वर्जन का वो गूगल ट्रांसलेट करवा देते हैं, वो पता नहीं कौन सी हिंदी लिखता है, उसके लिए हमको इंग्लिश वर्जन देखना पड़ता है। तो आज भी तो कह देते हैं भाई कि इंग्लिश वर्जन ही मान्य होगा, क्योंकि जो भी पेपर बनेगा वो इंग्लिश वर्जन पे बनेगा। अब इंग्लिश वर्जन को ये लोग क्या करते हैं, अभी हम तुम्हें बताएँ, मतलब एक हाई लेवल के पेपर की बात बताएँ, यूजीसी नेट, इसका नाम सुना होगा बेटा आप लोगों ने। इसमें जो फर्स्ट पेपर आता है फिफ्टी क्वेश्चंस, उसमें आपकी जो रिसर्च मेथडोलॉजी है, टीचिंग एप्टीट्यूड है, ये सब चीज़ों के जो क्वेश्चन थे बनाए तो इंग्लिश में गए, और इनका जानते हो अनुवाद किससे करवाया गया? अनुवाद इन लोगों ने करवाया गूगल ट्रांसलेटर से। अब गूगल ट्रांसलेटर तुम लोग समझते हो कितनी शुद्ध हिंदी देता है, है ना। वो कभी-कभी ऐसे टर्म्स की हिंदी दे देता है जिनको हमें हिंदी की आवश्यकता नहीं होती है, ऐसे टर्म्स की भी हिंदी दे देता है। तो कहने का मतलब उसमें समझ में ही नहीं आ रहे थे क्वेश्चन, तो अमूमन आदमी को क्या देखना पड़ता था, उसका हिंदी वर्जन देखना पड़ता था। और जिसकी हिंदी, जिसकी इंग्लिश भाई साहब जीरो है, जीरो नहीं कहेंगे, मान लो हिंदी इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं है, उसका तो बेड़ा पार हो गया होगा ना, उसमें नहीं कर पाया होगा उतना अच्छा। तो कहने का मतलब ये है कि राष्ट्रभाषा, राजभाषा और इसके रूप में हिंदी राजभाषा तो नहीं, राष्ट्रभाषा के रूप में आज भी संघर्षरत है। तुम लोगों ने भी कई चीज़ें ऐसी देखी होंगी। भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले पंडित मदन मोहन मालवीय ने सुझाया। किसके लिए? भारतवर्ष के लिए। कि भारतवर्ष के लिए भाई साहब हिंदी भाषा रखी जाए, इसका नाम सबसे पहले किसने सुझाया? पंडित मदन मोहन मालवीय। ठीक। संविधान सभा में हिंदी को राजभाषा बनाने का प्रस्ताव, देखो ये तो राजभाषा ही नहीं बन पा रही थी। कहने का मतलब ये है कि ये राजभाषा बनना, बनाने में ही बहुत प्रयास किए गए। जब आप संविधान पढ़ोगे, इसके बारे में हिस्ट्री पढ़ोगे, तो पहले तो यही था कि कहीं ये रह ना जाए। <laughs> हिंदी करते करते ये हिंदुस्तान की भाषा राजभाषा का दर्जा ना मिल पाए, पता चला कुछ क्षेत्रों में सीमित रह जाए बस। तो इस वजह से इसको राजभाषा बनाने का प्रस्ताव किसने रखा? गोपाल स्वामी अयंगर ने प्रस्तुत किया। भारतीय संविधान सभा में हिंदी को 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को मान्यता प्रदान की गई। देश हमारा कब आजाद हुआ? सैंतालीस में, अड़तालीस, उनचास, पचास में लागू हुआ था। तो उनचास में इनको क्या कर दिया गया? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को मान्यता प्रदान कर दी गई। किसके तौर पे? एज अ राजभाषा। कौन? हिंदी। ठीक, तो हिंदी को राजभाषा का दर्जा अब दिलाने का श्रेय किसको जाता है देखा जाए तो? गोपाल स्वामी अयंगर। कहाँ के थे? साउथ के थे, नॉर्थ अर्थ के नहीं थे। समझ रहे हो? साउथ का व्यक्ति बेचारा इतना प्रयास किया, उसने प्रस्ताव रखा कि नहीं हिंदी को राजभाषा बनाया जाए। वो चाहता तो इंग्लिश को और ज्यादा जोरदारी दे देता, है ना, कर तमिल लैंग्वेज को दे देता, लेकिन ना, उसने क्या किया, हिंदी को राजभाषा के उसमें बनाने के लिए प्रस्तुत किया इन्होंने। ठीक, तो यहाँ से दो चीजें क्लियर होती हैं कि कब इसको मान्यता मिली, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। तभी तो 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, मनाते हो ना सब लोग। उस दिन तमाम भाषण होंगे, प्रतियोगिताएं होंगी, हिंदी हिंदी हिंदी। उसके बाद, उसके बाद कोई काम है तो इंग्लिश इंग्लिश। बच्चों को पढ़ाएंगे इंग्लिश मीडियम, पढ़ाओ अच्छी बात है, लेकिन उनको हिंदी से दूर ना रखो। हम ये नहीं कहते हैं कि आप अपने बच्चे को इंग्लिश मीडियम में, अपने छोटे भाई बहन को इंग्लिश मीडियम में ना पढ़वाओ, लेकिन उनको कम से कम हिंदी का भी ज्ञान हो, है ना भाई। आज चलो ठीक है मानते हैं, लेकिन अपनी यार मातृ, हम लोगों की तो मातृभाषा है ही है। हम लोगों की जो अपने नॉर्थ का जोन है, अपना यूपी बिहार, इनकी तो मातृभाषा ही है हिंदी। तो कम से कम ये लोग तो थोड़ा हिंदी के लिए ध्यान दें।
इंग्लिश ज़रूर पढ़ाओ, ऐसा नहीं कहा जाता कि नहीं, इंग्लिश से कोई बुराई है। भाई जहाँ देखो जैसा चलन में है, वैसी चीज़ें माननी पड़ेंगी। अगर आप नहीं मानते हो तो आप फिर पीछे हो, या तो फिर आप अपने आप में इतने सशक्त हो। चाइना देख लो, मंदारिन यूज़ करता है, मंदारिन को नेशनल, इंटरनेशनल लेवल पे यूज़ करता है है ना? तो यहाँ पर इंटरनेशनल लेवल पे लैंग्वेज का यूज़ नहीं है हिंदी का। यूएनओ पे आप जाके उसमें शायद हिंदी नहीं है। सात भाषाएँ केवल रखी गई, उसमें मंदारिन को रखा गया, चाइनीज़ लैंग्वेज है, जर्मन लैंग्वेज को रखा गया, इंग्लिश को रखा गया। तो हम लोग वो अपना पक्ष उतना नहीं मजबूती से रख पाए, हम लोगों का योगदान उतना नहीं रहा, जो भी कह लो। संविधान के अनुच्छेद 343 के अनुसार बेटा, संघ की जो राजभाषा है, हिंदी और अंग्रेज़ हिंदी और लिपि देवनागरी है। तो अनुच्छेद 343 देखो सबसे ज़्यादा आ जाता है कि राजभाषा का किसमें है, कौन से अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद 343 अनुच्छेद 343 में इसका वर्णन है। और इसके अनुसार जो संघ है, संघ मतलब हाँ कॉन्स्टिट्यूशन उसमें कॉन्स्टिट्यूट में क्या बोला गया, संघ, संघ किसको बोला गया, देश के लिए बोला गया ना। तो भाई साहब जो संघ है, देश है, पूरा संघ भारत को संघ बोला गया ना, तो इसकी राजभाषा क्या रहेगी, हिंदी, और इसकी लिपि क्या रहेगी, देवनागरी। देवनागरी यही जो हम लोग लिखते हैं, छोटा आ, का, खा, ये देवनागरी लिपि है, है ना। तो इसको रखा गया। संविधान देखो 343 के बाद अब हम लोग 44 में आ जाएँ, तो अनुच्छेद 344 में राजभाषा संबंधी आयोग और संसद की समिति का उल्लेख है। तो राजभाषा संबंधी जो आयोग बनाए गए, जो समितियाँ बनाई गई, उनका आलेख किस अनुच्छेद में है, 344 में। 343 में क्या है, राजभाषा का उल्लेख है। ठीक, राजभाषा हमारी क्या है, हिंदी है। कब एक्सेप्ट की गई, तो बेटा 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। देखो संविधान के अनुच्छेद 344 एक के अनुसार राष्ट्रपति ने 7 जून 1955 को राजभाषा आयोग के गठन का आदेश जारी किया। 344 में क्या था, आयोग, समितियाँ आदि का उल्लेख था, लेकिन बनाने का प्रस्ताव कब भेजा राष्ट्रपति ने, 1955 में, कि आयोग का गठन किया जाए, है ना, आयोग बनाया जाए। आयोग का गठन होगा, फिर उसके अध्यक्ष बनेंगे, फिर उसके मेंबर बनेंगे, तब एक पूरा पूरा आयोग बनेगा। तो ऐसे करके कब हुआ, 1955 में, ठीक, राजभाषा आयोग के गठन का आदेश जारी किया।
अब तीन सौ चवालीस चार के अनुसार क्या थी? राजभाषा आयोग की सिफारिशों की जाँच के लिए एक समिति गठित की गई, जिसमें लोकसभा के 20 तथा राज्यसभा के 10 इस प्रकार कुल 30 सदस्य थे। तो कहने का मतलब ये था कि राजभाषा आयोग का जो वो थी जाँच के लिए एक कमेटी गठित की गई, उसमें लोकसभा के 20 और राज्यसभा के 10 मेंबर थे। इन 30 लोगों को जाँच कमेटी में रखा गया कि आयोग बना, आयोग कार्य करेगा, कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इन सब की जाँच के लिए ये बनाई गई टीम। राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष बाल गंगाधर खरे थे। आयोग की प्रथम बैठक बेटा 15 जुलाई 1955 को हुई। ठीक? जून में आदेश हुआ, जुलाई में बन गया। कोई भाई मकान तो है नहीं कि उसको बनाया जाएगा। अध्यक्ष उसके लिए नियुक्त किए कर दिए गए, उसके लिए मेंबर नियुक्त कर दिए गए, आयोग बन गया। ठीक? जैसे अभी आपने देखे होंगे उच्च शिक्षा आयोग, शिक्षा सेवा चयन आयोग, तो ऐसे आयोग बनते हैं ना, उसके लिए अध्यक्ष बना दिए गए, उनके मेंबर्स बना दिए गए। तो 15 जुलाई 1955 को क्या हुआ? आयोग की बन गया। आयोग की अध्यक्षता किसने की? बाल गंगाधर खरे ने। ये बाल गंगाधर वो वाले नहीं है। कौन? बाल गंगाधर तिलक वाले नहीं हैं, ये तिलक वाले नहीं हैं। ठीक, ये कौन से वाले हैं? खरे वाले हैं। तो इन्होंने, चलो आज यहीं तक रखते हैं बेटा, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग एक बार देख लें। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा तीन सौ चवालीस एक, तीन सौ चवालीस चार, ठीक। तो ये सारे हम लोगों के हो गए। चलो एक बार फिर से आप लोगों को बताना चाहेंगे, जो बच्चे सीरियस तैयारी करना चाहते हैं वो कोर्स को आप लोग इसको गूगल प्ले स्टोर से आप लोग AD SMART CLASSES जो हम कोचिंग का ऐप है उसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप लोग सीरियसली ssc gd के लिए लगे हुए हो, देखो आपको हिंदी की क्लासेस आपको फ्री में भी अवेलेबल हैं और यूट्यूब में भी उसमें बैच में आपके इसमें भी अवेलेबल रहेंगी। लेकिन जो आपकी मैथ की क्लासेस हैं, रीजनिंग है, कुछ ऐसी क्लासेस हैं जो आपके सिलेबस को ध्यान में रख के ही बनाई गई हैं, तो उनको आप आसानी से एक्सेस कर सकते हो, आप लोग आसानी से उसको पा सकते हो। इस वजह से आप लोग अगर चाहो, आप सीरियसली तैयारी करना चाहे तो ssc gd के लिए 599 कोई ज़्यादा नहीं है। आप लोग एक बार इसको ट्राई करके देखिए। केवल कोर्स अभी लॉन्च किया गया है स्टार्टिंग में, ये आपका मात्र पाँच सौ निन्यानवे का, ठीक, 599 का। इसमें आपको जितने भी सब्जेक्ट, उसमें शायद चार सब्जेक्ट आते हैं, हिंदी, रीजनिंग, मैथ और और कौन सा है आप लोग? जीएस। हाँ तो ये जो चारों हैं, चारों पार्ट आपको मिलेंगे। विधिवत जैसे आपको जीएस का पोर्शन खोला, उसमें सारी चीज़ें मिल गई, मैथ वाले में आपके टॉपिक वाइज पढ़ाया गया है, रीजनिंग में, और रीजनिंग भी बहुत अच्छी पढ़ाई जा रही है AD SMART CLASSES के थ्रू। तो आप लोग एक बार यूट्यूब के थ्रू भी देखिए। अगर आपको डेमो देखना है आप यूट्यूब पे देखिए। इसके बाद आप चाहें तो आप पाँच सौ निन्यानवे कोई ज़्यादा नहीं है, आप लोग पढ़ सकते हैं और अपनी तैयारी को और अच्छी उड़ान दे सकते हैं। बेटा यूट्यूब पे आप लोग इसको देख सकते हो। इसके बाद यूट्यूब के बाद आप लोग टेलीग्राम पे इसको ADSC को फॉलो कर सकते हो, लिंक भेज देना, इसमें ज्वाइन हो जाना। आपको जो पीडीएफ्स हैं या और भी चीज़ें प्रोवाइड करा दी जाएंगी, क्वेश्चंस हैं, इसमें जितनी भी चीज़ें हैं वो आपको प्रोवाइड करा दी जाएंगी। तो ये आप लोग कर सकते हो। बाकी मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए एक काम और करना, रिवाइज ज़रूर करते रहना, क्योंकि ये हम लोग डिटेल इसका पढ़ रहे हैं, आर ओ ए आर ओ तक का इसमें कवर रहेगा और जीडी का तो पूरा कवर हो ही जाएगा, क्योंकि जीडी और पुलिस दोनों का लगभग सेम है। तो ये तो हमारा पूरा कवर कराने की जिम्मेदारी हमारी है। तो हिंदी आप लोग पढ़िए, बैच से पढ़िए, ऐप से पढ़िए, इसके बाद यूट्यूब से पढ़िए, जहाँ अभी आपको मिले हर जगह से पढ़िए और इसको रिवाइज ज़रूर करते रहिए। चलो मिलते हैं बेटा फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार सभी को।